दोस्तों JavaScript में आज हम देखने के लिए जा रहे हैं एक और इम्पोर्टेंट ऑपरेटर जिसको बोलते हैं typeof operator, है ना। अभी typeof operator क्या करता है, बेसिकली आपको पता है कि JavaScript एक ऐसी लैंग्वेज है जो आ, मतलब JavaScript एक ऐसी लैंग्वेज है जिसमें कंटेंट टाइप बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन यहाँ पर एक typeof operator होता है और typeof operator को लिखने का जो तरीका होता है वो ये होता है, जैसे यहाँ पर मैंने लिखा कंसोल डॉट लॉग और कंसोल डॉट लॉग में आप देखोगे यहाँ पर मैंने लिखा typeof 42, यहाँ पर स्पेस भी दे सकते हैं और इसको एज ए फंक्शन कॉल भी हम लोग लिख सकते हैं, दोनों ही वैलिड तरीके यहाँ पर माने जाते हैं। तो कंसोल डॉट लॉग में मैंने लिखा typeof 42, तो ये आउटपुट जो है वो आएगा नंबर। पहले मैं स्क्रीन को यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, ये स्क्रीन मैंने क्लियर करी और एक एक करके सारे कंसोल लॉग को मैं यहाँ पर एग्जीक्यूट करता हूँ। तो देखिए जैसे यहाँ पर मैंने ये लिया 42, अब मैंने रन किया कोड तो आप देखोगे कि आउटपुट क्या आया यहाँ पे नंबर, तो ये जो आउटपुट है वो यहाँ पर मेरे को मिल गया नंबर। उसी तरीके से दूसरा जो मैंने typeof लिखा भोपाल, भोपाल एक स्ट्रिंग है और एक स्ट्रिंग है तो जो typeof में वैल्यू आएगी वो क्या आएगी यहाँ पर स्ट्रिंग आएगी। उसी तरीके से जो तीसरा जो पैरामीटर मैंने लिया उसमें ट्रू, ट्रू क्या है यहाँ पर एक बुलियन है, तो बुलियन क्या होता है ट्रू और फॉल्स, या तो ये फॉल्स रिटर्न करेगा या ट्रू रिटर्न करेगा, लेकिन जो टाइप है वो क्या होगा बुलियन होगा। तो अगर मैं इसको रन करूंगा तो इसका जो आउटपुट आएगा वो आएगा बुलियन, क्योंकि जो ट्रू वैल्यू है वो बुलियन है। अब हमने कोई एक्सप्रेशन पास किया three plus four, three plus four तो आउटपुट होता है सेवन, लेकिन typeof क्या बताएगा, typeof बताएगा है नंबर, क्योंकि ये बताएगा कि किस टाइप का ये जो वेरिएबल है या जो वैल्यू है वो किस टाइप की है। अब JavaScript में अगर आप नंबर, तो इंटीजर फ्लोट का कंसेप्ट नहीं है, यहाँ पर आप 3.4 भी लिखोगे तो भी नंबर ही दिखाएगा, और अगर आप कोई इंटीजर नंबर लोगे तो भी ये नंबर ही दिखाएगा। तो अगर मैं यहाँ से फिर से रन करता हूँ तो आप देख रहे हो नंबर और नंबर, दो बार नंबर नंबर आउटपुट आया। और फिर अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं यूजिंग द वायर कीवर्ड। तो अगर मैंने कोई वेरिएबल डिक्लेयर किया और कंसोल लॉग किया इसका टाइप, तो अगर आपने कोई वेरिएबल डिक्लेयर किया और उसके अंदर कोई वैल्यू को आपने असाइन नहीं की तो ये दिखाता है अनडिफाइंड, तो क्या आएगा यहाँ पर आउटपुट अनडिफाइंड आएगा। उसी तरीके से अगर आपने कोई वैल्यू असाइन कर दी, जैसे मैंने यहाँ पर अभी यहाँ पर माई बाइक, तो ये बाइक के अंदर मैंने स्ट्रिंग असाइन की है, तो स्ट्रिंग अगर मैंने असाइन कर दी तो ये वेरिएबल का जो टाइप है वो क्या बता देगा, यहाँ पे स्ट्रिंग बता देगा। उसी तरीके से जो होता है हमारा नल, अगर मान लो मैं नल कर देता हूं, यहां पर JavaScript थोड़ा सा सरप्राइज सरप्राइज देती है हमको कि अगर मैंने यहाँ रन किया इसको और ये यहाँ पे मैंने नल असाइन कर दिया और फिर कंसोल लॉग मैंने किया, ये JavaScript का एक बग भी हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पर अगर मैंने रन किया तो ये ऑब्जेक्ट यानी कि नल की जो टाइप है वो यहाँ पर JavaScript ऑब्जेक्ट बताती है, जबकि नल की जो टाइप है अगर हम कोई वेरिएबल में कुछ नहीं है तो हम लोग नल असाइन कर सकते हैं, मतलब एक तरह की ये असाइन करने वाली वैल्यू, लेकिन JavaScript इसको एज ए ऑब्जेक्ट बताती है अगर हम इसका typeof देखें तो। और typeof operator का यूज वहां पे होता है जब आपको कभी ये कंपेयर करना हो कि ये वैल्यू नंबर है तो ये एक्शन हो, अगर ये वैल्यू स्ट्रिंग है तो ये एक्शन हो, तो हम लोग यहाँ पर typeof operator का यूज कर सकते हैं। ये एक स्पेशल ऑपरेटर है और बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला ऑपरेटर है। मैं यहाँ पर इस कोड को सेव कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ कमिट किए चेंजेस। कमिट करने के बाद में हमको यहाँ पर जाकर इस चेंजेस को मैं पुश कर देता हूँ। तो अभी चेंजेस जो है वो कमिट फिर से रिफ्रेश करता हूँ मैं एक बार इस कोड स्पेस को, हमारे कोड स्पेस को मैंने रिफ्रेश किया और इस चेंजेस को मैंने कमिट करके सेव कर दिया। यहाँ पर यहाँ पर अभी कोई चेंज नहीं दिखा रहा है सिस्टम, अभी ये ऑन प्रोसेसिंग में है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ type of example code, type of example code, ये मैंने typeof एग्जाम्पल कोड लिख के कमिट किया। अभी जो है ये कमिट करने के बाद में ये जो चेंजेस है यहाँ पे पुश होने के लिए, पुश करने के लिए मैं यहाँ जाऊँगा और यहाँ पर चेंजेस को पुश कर दूंगा। इस पर क्लिक करता हूँ मैं और यहाँ जाके मैं इसको पुश कर देता हूँ चेंजेस को। तो ये चेंजेस मैंने पुश कर दिए। तो आप देखोगे कि typeof के typeof का जो कोड था वो हमने रिपोजिटरी पे पुश कर दिया। अभी मैं दोबारा से ओपन करता हूँ इस रिपोजिटरी को, तो मैं यहाँ जाता हूँ, रिपोजिटरी पे जाता हूँ और रिपोजिटरी में ये JavaScript 2024 पे जाता हूँ और फिर मैं यहाँ पे जो बेसिक है उसके अंदर जाता हूँ। बेसिक के बाद में यहाँ पे ऑपरेटर्स में जाता हूँ, ऑपरेटर्स के बाद में यहाँ पे typeof operator में जाता हूँ। तो देखिए ये जो typeof operator है वो यहाँ पर आ गया। तो यहाँ पर अगर हम अनडिफाइंड और नल, तो अगर हम नल की typeof देखते हैं तो JavaScript हमको ऑब्जेक्ट बताती है। ये JavaScript का यहाँ पर थोड़ा सा अलग ट्रेडिशनल लैंग्वेज से अलग बिहेवियर समझ में आता है, लेकिन typeof जो है वो JavaScript नल ही बताती है। नल वैल्यू का typeof जो है JavaScript वो ऑब्जेक्ट ही बताती है।